सुप्रभाद बच्चो ये है आपके हिंदी की क्लास और हिंदी के क्लास में आज हम अपनी किताब शब्द लेखन में वर्क करेंगे शब्द लेखन किताब का पेज नमबर 26 और पेज नमबर आप पेज के बॉटम में देखकर चेक कर सकते हैं वर्क स्टार्ट करने से पहले आपको उस पेज पर डेट मेंशन करनी है आज की और कक्षा कारे बच्चों हमने तीन वर्णों वाले शब्द की रचना, शब्दों को लिखना, शब्दों को पढ़ना और तीन वर्णों वाले शब्दों के चित्र पहचान कर चुके हैं अब हम शब्द लेखन बुक में चित्रों को देखकर उनके नाम लिखने का अभ्यास कर रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं पहले देखिए ये किस चीज की पिच्चर है हवन ठीक है और देखो यहाँ पे इसका शब्द भी दिया हुआ इसका नाम भी दिया हुआ हवन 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 फोर बॉक्स में लिखना है हमें ब्लू लाइन के बीच में ठीक है मैं एक शब लिखकर आपको दिखाएंगी बागी चारू बॉक्स में आप अपने आप लिखोगे चले शुरू करते हैं ह व न हवन आपको भी ऐसे ही लिखना है चारू बॉक्स में चले नेक्स पिच्चर देखते हैं देखिए यह आइज है आँक इसको तीन वर्णों वाले शब्द में हम क्या बोलेंगे नयन न य न न न यन चले लिखते हैं न य न न न यन अगला शब्द देखिए पिच्चर पहचाने पहले लिखा हुआ है शहद तो यहाँ पहें क्या लिखा है पढ़के देखिए शहद शहद, शह, ह, द, शहद, चले लिखते हैं, शह, ह, द, शहद, आगले पिच्चर देखेंगे, न, र, म, नरम, चले लिखते हैं, न, र, म, नरम, अगले पिच्चर देखेंगे, प, व, न, पवन, पवन, मतलब हवा, प, व, न, पवन, चले लिखेंगे, प, व, न, पवन, पवन, बेटब पेज नमबर 26 हमने कम्प्लीट कर लिया है, अब हमने इन्हें दुबारा से पढ़ना है, चले शुरू करते हैं, ह, व, न, हवन, न, य, न, न, नयन, श, ह, द, सहद न, र, म, नरम, प, व, न, पवन, बच्चो और work is done बाई बच्चो अब हम मिलेंगे अपनी अगली क्लास में